Hello दोस्तों, कैसे हैं आप सब? तो ये है Apple watch ultra की क्लोन वॉच और आप लोगों की बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट आ रही थी कि भाई इसका Review करो, तो मैंने इसको मंगा लिया और लगभग दो दिनों से यूज़ भी कर रहा हूँ। वैसे मार्केट में Apple watch ultra के क्लोन में काफ़ी सारे मॉडल्स अवेलेबल हैं, बट किसी में यूआई लैग करता है तो किसी के डिस्प्ले में बेजल ज़्यादा मिलता है, लेकिन यहाँ पर आपको सभी चीज़ें टॉप क्लास की मिलने वाली हैं। और इस वॉच का नाम है H W ultra smart watch, जो कि इस टाइम Apple watch ultra का Best Clone है और इसका प्राइस भी काफ़ी कम है। बाकी किसी भी क्लोन वॉच में तीन चीज़ें सबसे ज़्यादा ज़रूरी होती है, एक है बिल्ड क्वालिटी, दूसरा है डिस्प्ले और तीसरा है बैटरी बैकअप। और वो तीनों चीज़ें यहाँ पर आपको काफ़ी अच्छी मिलने वाली हैं। तो बातें बहुत हुई, अब वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें। बाकी वीडियो अगर पसंद है, इन्फॉर्मेटिव लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें, क्योंकि ये वीडियो आप लोगों की डिमांड पर बन रही है तो लाइक तो बनता है। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले बॉक्स कंटेंट की बात करें तो यहाँ पर इस तरह का आपको बॉक्स मिल जाता है, जहाँ पर HW8 ultra लिखा हुआ मिल जाता है। और बैक साइड की बात करें तो यहाँ पर क्यूआर कोड दिया गया है, जिसको स्कैन करके आप एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। अब बॉक्स को ओपन करते हैं तो यहाँ पर कुछ फीचर्स मेंशन किए हुए मिल जाते हैं, जिसको आप लोग पढ़ सकते हैं। बाकी यहाँ पर आपको एक और बॉक्स मिल जाता है जिसमें एक्सेसरीज मिलने वाली है। और इसको ओपन करते हैं तो सबसे पहले आपको यूजर मैनुअल मिल जाती है, जिसको आप लोग पढ़ सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको दो स्ट्रैप मिलते हैं, एक सिलिकॉन स्ट्रैप दिया गया है और क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। उसके बाद यहाँ पर आपको अल्पाइन लूप स्ट्रैप मिल जाता है, जो कि काफ़ी यूनिक है और काफ़ी खूबसूरत लगता है। उसके बाद यहाँ पर चार्जिंग डॉक मिल जाता है, जो कि वायरलेस चार्जिंग डॉक है और इस पर रखकर आप वॉच को चार्ज कर सकते हैं। अब आते हैं वॉच की तरफ, तो यहाँ पर कुछ इस तरह से वॉच रखी हुई मिल जाती है और सबसे पहले इसको अनरैप करते हैं। तो देख सकते हैं भाई, ज़बरदस्त क्वालिटी की यहाँ पर आपको वॉच मिल जाती है और लुक वाइज काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम लगती है। बाकी जो डिज़ाइन है भाई हु बहू Apple watch ultra की कॉपी है, यहाँ पर कोई भी देखकर कह नहीं सकता है कि ये कॉपी वॉच है। बाकी इसके फिजिकल ओवरव्यू की बात करें तो यहाँ पर राइट साइड में आपको क्राउन बटन मिल जाती है, उसके नीचे माइक्रोफोन दिया गया है और उसके नीचे आपको एक और बटन मिल जाती है। बाकी बैक साइड की बात करें तो यहाँ पर आपको लाइट्स वगैरह मिल जाती हैं और सेंसर नहीं मिलते हैं। और इस साइड की बात करें तो यहाँ पर ओरिजिनल वॉच की तरह आपको एक बटन मिल जाती है जो कि एक्शन बटन है और इसके बगल में आपको स्पीकर वेंट दिया गया है। तो अब इसको ऑन करते हैं और यहाँ पर नीचे वाले बटन को प्रेस करके होल्ड करना है और देख सकते हैं यहाँ पर हेलो लिखा हुआ आ गया है और वॉच ऑन हो गई है। बाकी देख सकते हैं भाई साहब क्या शानदार आपको डिस्प्ले मिल जाती है, बिल्कुल एज टू एज डिस्प्ले मिल जाती है और बेजल बिल्कुल ख़त्म है। तो डिस्प्ले काफ़ी शानदार है। बाकी यहाँ पर एक बार स्टेप लगाकर देख लेते हैं कि फिटिंग किस तरह से मिलती है। तो देख सकते हैं फिटिंग काफ़ी अच्छी है और अच्छे से स्टेप फिट हो गया। और यहाँ पर मैं इसी स्टेप को यूज़ करने वाला हूँ क्योंकि ये काफ़ी यूनिक है और काफ़ी खूबसूरत लगने वाला है। अब इसको पेयर करते हैं और पेयर करना भी काफ़ी ईजी है। आपको एप्लीकेशन को ओपन करना है, उसके बाद जाना है ऐड डिवाइस पे और देख सकते हैं यहाँ पर वॉच आ गई है, बस इस पर टैप कर देना है और आसानी से वॉच पेयर हो जाएगी। बाकी अगर आपको कॉलिंग फीचर यूज़ करना है तो आपको जाना पड़ेगा ब्लूटूथ सेटिंग में और वहाँ पर जाकर वॉच कॉल को पेयर कर देना है, तभी आप कॉलिंग फीचर को यूज़ कर पाएंगे। तो ये रही वॉच और सबसे पहले इसकी बिल्ड क्वालिटी और डिज़ाइन की बात करें तो भाई डिज़ाइन काफ़ी ज़बरदस्त है और यहाँ पर कहने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि ये Apple watch ultra की कॉपी वॉच है। तो यहाँ पर डिज़ाइन काफ़ी ज़बरदस्त है और कोई भी दूर से देखेगा तो पहचान नहीं पाएगा कि ये ओरिजिनल है या फिर क्लोन वॉच है।
बाकी यहाँ पास आएगा, यूज़ करेगा तो पहचान जाएगा कि ये क्लोन वॉच है। तो डिज़ाइन काफ़ी ज़बरदस्त है और साइज़ की बात करें तो इसका साइज़ थोड़ा बड़ा है, तो ये पतली रिस्ट वालों के लिए नहीं है। बाकी जिनकी मीडियम साइज़ की रिस्ट है या फिर बड़ी रिस्ट है, दोनों पे काफ़ी मस्त लगने वाली है। बिल्ड क्वालिटी की बात करें तो यहाँ पर पूरी बॉडी आपको मेटल की मिल जाती है, जो कि काफ़ी स्ट्रॉन्ग होने वाली है। और बैक साइड की बात करें तो यहाँ पर आपको ग्लास फिनिश में प्लास्टिक बिल्ड मिल जाती है। तो बिल्ड क्वालिटी भी काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम और काफ़ी सॉलिड होने वाली है। तो डिजाइन बिल्ड क्वालिटी बिल्कुल ज़बरदस्त है। और स्टेप की बात करें तो यहाँ पर बॉक्स में आपको दो स्टेप मिलता है। एक सिलिकॉन स्टेप दिया गया है जो कि काफ़ी अच्छी क्वालिटी का है। और दूसरे स्टेप की बात करें तो इसमें आपको अल्पाइन लूप स्ट्रैप मिल जाता है, जो कि एप्पल ने नया लॉन्च किया है। तो ये भी काफ़ी अच्छी क्वालिटी का स्ट्रैप है और इसमें आपको जो बकल मिलता है वो मेटल का दिया गया है। बाकी वॉच का वेट है 41 ग्राम्स, जो कि काफ़ी कम है वॉच के साइज़ के हिसाब से, तो पहनने में काफ़ी कंफर्टेबल रहती है। और इसमें आपको I P sixty seven की रेटिंग भी मिल जाती है, तो पानी वगैरह में आराम से यूज़ कर सकते हैं इसको। अब आते हैं डिस्प्ले पे, तो यहाँ पर आपको काफ़ी शानदार, काफ़ी ज़बरदस्त, काफ़ी बड़ी डिस्प्ले मिलने वाली है, जिसका साइज़ है 2.02 इंचेस का, जो कि एक टी एफ टी पैनल है। और इसके डिस्प्ले के रेजोल्यूशन की बात करें तो इसमें आपको 420 बाई 480 पिक्सल्स का रेजोल्यूशन मिलने वाला है। तो डिस्प्ले सुपर शार्प है, कलर्स काफ़ी पंची आते हैं। और ब्राइटनेस की बात करें तो यहाँ पर डिस्प्ले काफ़ी ज़्यादा ब्राइट है, आउटडोर में आराम से यूज़ कर सकते हैं, कोई भी टेंशन वाली बात नहीं है। और यहाँ पर मेरे हिसाब से जो डिस्प्ले की ब्राइटनेस है वो 500 निट्स से भी ज़्यादा है, तो डिस्प्ले काफ़ी ज़्यादा ब्राइट है। और रही बात बेजल की, तो यहाँ पर बेजल बिल्कुल तो इसमें आपको एच टू एच डिस्प्ले मिलने वाली है, जो कि बिल्कुल ओरिजिनल वॉच जैसी लगती है।
खत्म।
तो डिस्प्ले शानदार है और इसमें आपको ऑलवेज ऑन का फीचर भी मिल जाता है, जो कि काफ़ी कमाल की बात है, क्योंकि यहाँ पर आपको एमोलेड डिस्प्ले नहीं मिलती है, बट फिर भी यहाँ पर आपको ऑलवेज ऑन डिस्प्ले मिल जाती है, जो कि बस आप पाँच मिनट के लिए ऑन रख सकते हैं। तो ये फीचर भी यहाँ पर दिया गया है। बाकी रही बात वॉचेस की, तो इसमें आपको बिल्ट इन सिक्स वॉचेस का सपोर्ट मिल जाता है वॉच में और काफ़ी अच्छे अच्छे वॉचेस दिए गए हैं। उसके बाद यहाँ पर कस्टम वॉचेस का फीचर दिया गया है, तो आप अपना फोटो लगा सकते हैं और क्वालिटी काफ़ी शानदार आती है, जैसा कि आप देख सकते हैं। एप्लीकेशन की बात करें तो वहाँ पर आपको हंड्रेड प्लस वॉचेस का सपोर्ट मिल जाता है और काफ़ी अच्छे अच्छे रंग बिरंगे वॉचेस आपको मिल जाते हैं इसमें। लेकिन यहाँ पर इसकी ऐप में आपको काफ़ी सारे वॉचेस पेड मिलते हैं, जो कि आप लोग परचेज मत करना, क्योंकि ये चाइनीज एप्लीकेशन है और रिस्क हो सकता है। तो यहाँ पर आपको ढेर सारे वॉच फेसेस का सपोर्ट मिल जाता है और इसमें आपको एनिमेटेड वॉच फेस भी मिल जाते हैं। बाकी इसमें आपको चार तरह की मेन्यू स्टाइल भी मिल जाती है, एक है लिस्ट व्यू, दूसरी आपको इस तरह की रोटेटिंग मेन्यू मिल जाती है जो कि काफ़ी स्मूथली वर्क करती है, और तीसरी आपको इस तरह की यूनिक स्टाइल मिल जाती है, और चौथी आपको हनीकॉम स्टाइल मिल जाती है जो कि काफ़ी स्मूथली वर्क करती है और इसको आप जूम इन और जूम आउट भी कर सकते हैं। इसका रेस्ट वेक भी काफ़ी ज़्यादा फास्ट और रिस्पॉन्सिव है और जैसे ही हैंड को ट्विस्ट करेंगे डिस्प्ले ऑन हो जाएगी, वापस लेकर जाएंगे डिस्प्ले ऑफ हो जाएगी और एक बार भी ऐसा नहीं हुआ कि इसने मिस किया हो। तो रेस्ट वेक यहाँ पर आपको काफ़ी शानदार मिल जाता है इसमें। अब बात करते हैं फीचर्स की, तो चलते हैं इसकी मेन्यू में। तो सबसे पहले यहाँ पर आपको हार्ट रेट, स्लीप ट्रैकिंग, उसके बाद फिटनेस क्लास, इसमें आपको इंडोर स्पोर्ट्स और आउटडोर स्पोर्ट्स मिल जाते हैं और इसमें टोटल दस स्पोर्ट्स मोड दिए गए हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको डेटा शो जाता है और आप जितने स्टेप्स लेंगे यहाँ से आप डेटा वगैरह देख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको एल्टीट्यूड और बैरोमीटर का फीचर मिल जाता है और ये उतना एक्यूरेट नहीं है क्योंकि मैंने इसको अमेज़फिट की वॉच से कंपेयर किया तो जो रीडिंग आ रही थी वो थोड़ा सा ऊपर नीचे आ रही थी। उसके बाद चलते हैं तो यहाँ पर ब्लड प्रेशर का फीचर भी मिल जाता है और एम ई टी का फीचर दिया गया है जो कि किस काम का है वो मुझे नहीं पता। उसके बाद यहाँ पर एस पी ओ टू का फीचर भी आपको मिल जाता है। रही बात एक्यूरेसी की, तो यहाँ पर आपको कोई भी सेंसर नहीं मिलता है, बस एल ई डी लाइट्स मिलती है। तो इसमें आपको जितने भी फिटनेस वाले फीचर्स मिलते हैं सभी फेक मिलते हैं। हालांकि इसके स्टेप काउंटर की एक्यूरेसी काफ़ी तगड़ी है और ये वर्क करता है और अगर आप हंड्रेड स्टेप्स लेते हैं तो ये 95 काउंट कर लेती है। तो इसका जो पेडोमीटर है वो काफ़ी अच्छे से वर्क करता है और एक्यूरेट है।
उसके बाद चलते हैं तो यहाँ पर प्रेशर का फीचर दिया गया है और मैसेज भी जाएंगे तो यहाँ से आप नोटिफिकेशन को देख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर वीचैट और फेसबुक मिल जाता है और इसमें आप जाएंगे तो नोटिफिकेशन को देख सकते हैं। बाकी दोनों में एक ही नोटिफिकेशन शो होती है, मतलब ऐसा नहीं है कि फेसबुक की नोटिफिकेशन फेसबुक में शो हो रही है, दोनों में सभी नोटिफिकेशन शो हो जाती है। उसके बाद चलते हैं तो यहाँ पर स्टॉप वॉच का फीचर दिया गया है और फोन में जाएंगे तो यहाँ पर रिसेंट कॉल, उसके बाद कॉन्टैक्ट और यहाँ पर आपको डायल पैड मिल जाता है जहाँ से नंबर वगैरह आप डायल कर सकते हैं। उसके बाद चलते हैं तो यहाँ पर अलार्म का फीचर मिल जाता है और इसमें आप वॉच से ही अलार्म को सेट कर सकते हैं और कस्टमाइज कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर टाइमर मिल जाता है और गेम की बात करें तो इसमें आपको एक गेम मिलता है जो कि किस तरह से खेलना है वो मुझे नहीं पता, तो इसमें आपको एक गेम मिल जाता है, बाकी ये समझ के बाहर है। उसके बाद चलते हैं तो यहाँ पर आपको ऐप स्टोर मिल जाता है, इसमें आप जाएंगे तो आपको फालतू की एप्लीकेशन मिल जाती है जो कि किसी काम की नहीं है। उसके बाद यहाँ पर म्यूजिक कंट्रोल का फीचर दिया गया है और यहाँ पर वॉल्यूम कम और ज़्यादा करने का ऑप्शन भी मिल जाता है और ये काफ़ी सही से वर्क करता है। उसके बाद इस वॉच में आपको वॉइस असिस्टेंट का फीचर भी मिल जाता है, तो वॉइस कमांड देकर आप अपने फ़ोन को कंट्रोल कर सकते हैं और ये फीचर भी अच्छे से वर्क करता है। उसके बाद यहाँ पर सेटिंग मिल जाती है और इसमें आपको लास्ट में कैलकुलेटर मिल जाता है और इसका कैलकुलेटर काफ़ी अच्छे से वर्क करता है, तो इस पर आप आराम से गुणा गणित कर सकते हैं। अब चलते हैं सेटिंग में, तो यहाँ से रेस्ट वे को ऑन ऑफ कर सकते हैं। उसके बाद बेड सेट क्लॉक हो गया और स्क्रीन ऑफ डायल की बात करें तो यहाँ से आप ऑलवेज ऑन को ऑन ऑफ कर सकते हैं। उसके बाद ऑलवेज ऑन के टाइम की बात करें तो यहाँ पर आपको 300 सेकंड्स का टाइम मिल जाता है, तो पाँच मिनट तक आप ऑलवेज ऑन को ऑन रख सकते हैं। उसके बाद स्क्रीन ऑफ टाइम की बात करें तो इसमें आपको थर्टी सेकंड्स का टाइम मिल जाता है जो कि सही है। उसके बाद यहाँ से लैंग्वेज को सेट कर सकते हैं और टाइम सेट कर सकते हैं। बाकी यहाँ से ब्राइटनेस को कम ज़्यादा कर सकते हैं। और कॉल सेटिंग्स की बात करें तो इसमें चलते हैं तो यहाँ पर आप वाइब्रेशन को ऑन ऑफ कर सकते हैं और यहाँ पर म्यूट करने का ऑप्शन भी दिया गया है जो कि अच्छी बात है। उसके बाद साउंड एंड वाइब्रेशन में जाएंगे तो यहाँ से आप वाइब्रेशन की इंटेंसिटी को घटा बढ़ा सकते हैं और आपको कितनी वॉल्यूम रखना है वो सब आप सेट कर सकते हैं अपने हिसाब से। उसके बाद साइड के सेटिंग्स में जाएंगे तो यहाँ से आप एक्शन बटन को कस्टमाइज कर सकते हैं और यहाँ पर आपका जो फेवरेट फीचर है आप ऐड कर सकते हैं। और इसमें मैंने कैलकुलेटर को ऐड किया हुआ है तो इसको प्रेस करते ही कैलकुलेटर ओपन हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आपको do not disturb मिल जाता है और हेल्थ रिमाइंडर में जाएंगे तो यहाँ से आप इसको ऑन ऑफ कर सकते हैं रिमाइंडर को। उसके बाद चलते हैं तो यहाँ पर पावर सेविंग मोड भी आपको मिल जाता है, तो अगर आपको बैटरी बचाना है तो इसको आप ऑन ऑफ कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर पासवर्ड लगाकर वॉच को लॉक करने का फीचर भी दिया गया है, तो अगर आप चाहें तो वॉच को लॉक कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ से क्यूआर कोड को देख सकते हैं और अबाउट में जाएंगे तो यहाँ पर वॉच के बारे में सारी जानकारी मिल जाएगी। और उसके बाद चलते हैं लास्ट में तो यहाँ पर शट डाउन, रिस्टार्ट और फैक्ट्री रीसेट का ऑप्शन दिया गया है। तो यही सारे फीचर्स आपको इसमें मिल जाते हैं। अब ये कॉलिंग वॉच है तो यहाँ पर आपको बिल्ट इन माइक्रोफोन और स्पीकर मिल जाता है और दोनों की क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, स्पीकर काफ़ी लाउड है और क्रिस्प आवाज़ आती है, तो आराम से आप इससे बात कर सकते हैं। बाकी यहाँ पर मैं आप लोगों को स्पीकर की क्वालिटी सुना देता हूँ।
एयरटेल में आपका स्वागत है। एयरटेल 5G plus अब लाइव है। प्रीपेड सेवाओं के लिए एक दबाएं, पोस्टपेड सेवाओं के लिए दो दबाएं।
बाकी जब कॉल आता है तो आप कॉल को रिसीव कर सकते हैं, यहाँ पर कट करने का ऑप्शन नहीं है, लेकिन अगर आप करंट बटन को दो बार प्रेस करेंगे तो कॉल कट हो जाएगा। और इसमें आपको डायल पैड भी मिल जाता है और आप अपने एट फेवरेट कॉन्टैक्ट्स को इसमें ऐड भी कर सकते हैं। रही बात मैसेज की नोटिफिकेशन की, तो मैसेज को आप पढ़ सकते हैं, रिप्लाई करने का ऑप्शन नहीं मिलता है और आपको चार पांच लाइन्स के मैसेज मिल जाते हैं इसमें। इसमें आपको हिंदी का सपोर्ट तो मिलता है बट हिंदी उतने अच्छे से लिखी हुई नहीं आती है, तो हिंदी के मैसेज आप इसमें नहीं पढ़ पाएंगे। रही बात कनेक्टिविटी की, तो इसकी कनेक्टिविटी काफ़ी सही है और मुझे कोई भी इशू देखने को नहीं मिला। और इसमें आपको वेयर फिट प्रो एप्लीकेशन का सपोर्ट मिल जाता है जो कि ठीक ठाक एप्लीकेशन है, बट इसमें बार बार एड्स आती हैं और काफ़ी इरिटेट करती हैं। और एप्लीकेशन की बात करें तो सबसे पहले पेज पर जाएंगे तो यहाँ पर आप जो जो एक्टिविटी करेंगे उसके रिकॉर्ड्स को देख सकते हैं और सभी डेटा यहाँ पर फेक है क्योंकि ये वॉच में आपको जितने भी फीचर्स मिलते हैं फेक मिलते हैं। उसके बाद दूसरे पेज पर जाएंगे एक्सरसाइज में तो यहाँ से वर्कआउट को स्टार्ट कर सकते हैं और तीसरे पेज पर जाएंगे डिवाइस में तो यहाँ से वॉच को कस्टमाइज कर सकते हैं, जैसे कि यहाँ से वॉच फेस को चेंज कर सकते हैं, उसके बाद नोटिफिकेशन ऑन ऑफ कर सकते हैं। और इसमें आपको वैलेट का फीचर दिया गया है तो इसमें आपको अली पे, पेपल ये सब ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं जो कि इंडिया में वर्क नहीं करते हैं। उसके बाद चलते हैं बिजनेस कार्ड में, तो यहाँ पर क्यूआर कोड को स्टोर कर सकते हैं वॉच में और यहाँ पर आपको हेल्थ रिमाइंडर, उसके बाद वेदर पुश, कार्ड बैग में जाएंगे तो यहाँ से आप अपने क्रेडिट कार्ड को इसमें स्टोर कर सकते हैं जो कि रिस्की भी है और ये भी वर्क नहीं करता है। बाकी इस वॉच में आपको एनएफसी का फीचर दिया गया है। उसके बाद यहाँ पर आपको कैमरा शटर का फीचर मिल जाता है और यहाँ से आप कॉन्टैक्ट्स को वॉच में ऐड कर सकते हैं। बाकी अदर सेटिंग्स में जाएंगे तो यहाँ पर आपको रेस्ट वर्क को ऑन ऑफ करने का फीचर दिया गया है और भी आपको ऑप्शंस मिल जाते हैं इसमें। उसके बाद यहाँ से आप अपडेट कर सकते हैं वॉच को और लास्ट में जाएंगे तो यहाँ से प्रोफाइल बना सकते हैं और अपना गोल वगैरह सेट कर सकते हैं। तो एप्लीकेशन में आपको जो फीचर्स मिलते हैं काफ़ी सारे मिल जाते हैं, लेकिन बार बार एड्स आती है और इसमें आपको काफ़ी सारे वॉचेस पेड भी मिलते हैं जो कि आप लोग बिल्कुल भी परचेस मत करना क्योंकि ये रिस्की हो सकता है और ये एक चाइनीज़ एप्लीकेशन है। अब आते हैं इस वॉच के यूआई की तरफ, तो इसका यूआई काफ़ी स्मूथ है और ज़रा भी लैग नहीं करता है और काफ़ी अच्छा आपको यूआई मिल जाता है इसमें। सबसे पहले ऊपर से स्वाइप डाउन करेंगे तो यहाँ पर कंट्रोल सेंटर मिल जाता है और इसको आप सेलेक्ट करेंगे तो आपको और भी ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं जो कि आप यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद नीचे से स्वाइप अप करेंगे तो यहाँ पर आपको नोटिफिकेशन दिख जाती है। लेफ्ट साइड से स्वाइप करेंगे तो यहाँ पर स्प्लिट स्क्रीन का फीचर दिया गया है जहाँ से आप रिसेंट ऐप को यूज़ कर सकते हैं और इसमें आपको डेट और टाइम वगैरह शो हो जाती है और इसमें आपको वेदर भी शो हो जाता है। उसके बाद राइट साइड से स्वाइप करेंगे तो यहाँ पर आपको शॉर्टकट फीचर्स मिल जाते हैं जैसे कि क्यूआर कोड हो गया। उसके बाद यहाँ पर आप स्टेप्स को देख सकते हैं और यहाँ पर आपका जो फेवरेट फीचर है आप ऐड भी कर सकते हैं। बाकी अगर आपको वॉचेस को चेंज करना है तो क्रॉन बटन को रोटेट करके वॉचेस को चेंज कर सकते हैं और इसको प्रेस करेंगे तो आप मेन्यू में चले जाएंगे जहाँ पर आपको सारे फीचर्स मिल जाते हैं। बाकी नीचे वाले बटन को प्रेस करेंगे तो भी आप मेन्यू में चले जाएंगे और दोबारा प्रेस करेंगे तो आप होम स्क्रीन पर चले आएंगे। और इसमें आपको एक्शन बटन भी मिल जाती है जो कि वर्क करने वाली है और इसको आप कस्टमाइज भी कर सकते हैं। ये मुझे काफ़ी सही लगा और यहाँ पर मैंने इसमें कैलकुलेटर को ऐड किया हुआ है तो इसको मैं प्रेस करूँगा और कैलकुलेटर ओपन हो जाएगा। तो कुछ इस तरह का यूआई दिया गया है जो कि काफ़ी अच्छा है। बाकी बटन को आप कस्टमाइज कर सकते हैं, ये मुझे काफ़ी सही लगा। अब लास्ट में आते हैं इस वॉच के बैटरी बैकअप पे, तो अगर आप कॉलिंग फीचर को यूज़ करते हैं तो आपको एक से डेढ़ दिन का बैटरी बैकअप मिल जाएगा और अगर आप कॉलिंग फीचर को यूज़ नहीं करते तो आपको दो दिन का बैटरी बैकअप भी मिल सकता है जो कि डिसेंट है कॉलिंग वॉच के हिसाब से। और चार्जिंग होने में इसको दो घंटे लगते हैं क्योंकि इसमें आपको वायरलेस चार्जिंग का सपोर्ट मिल जाता है और ये थोड़ा स्लो होता है। अब आती है मुद्दे की बात पे कि क्या इस वॉच को लेना चाहिए या नहीं। तो इसके प्राइस की बात करें तो जब मैंने इसको बुक किया था तो इसका प्राइस था छत्तीस सौ रुपये और अभी इसका प्राइस हो गया है तैंतीस सौ रुपये, जो कि ऊपर नीचे होता रहता है डिमांड को देखते हुए। तो तैंतीस सौ के हिसाब से काफ़ी शानदार वॉच है, खास करके यहाँ पर आपको जो बिल्ड क्वालिटी मिलती है काफ़ी ज़बरदस्त मिल जाती है, डिस्प्ले काफ़ी शानदार है और आपको कॉलिंग फंक्शन भी काफ़ी अच्छे से मिल जाता है इसमें। बाकी ये कोई फिटनेस वॉच नहीं है, ये आप लोगों को पता है क्योंकि कोई भी क्लोन वॉच फिटनेस के लिए नहीं होती है और इसमें भी आपको जितने भी फिटनेस वाले फीचर्स मिलते हैं सभी फेक मिलते हैं, बस इसका पेडोमीटर वर्क करता है। तो अगर आपको फिटनेस के लिए एक अच्छी वॉच लेना है तो भाई इससे दूर रहें। बाकी अगर आपको फैशन के लिए लेना है या फिर शो ऑफ के लिए लेना है तो फिर ले सकते हैं इसको।
और इसका जो लुक है वो बिल्कुल Apple watch ultra जैसा है, तो कोई भी दूर से देखेगा तो पहचान नहीं पाएगा कि ये ओरिजिनल है या फिर फेक वॉच है। और अगर आपके पास आईफोन है तो भाई कोई भी समझेगा कि ये ओरिजिनल वॉच है। बाय the way अगर आप लोगों की नज़र इस फोन पे जा रही है कि ये कौन सा फोन है तो भाई ये है आईफोन 14 प्रो, जो कि मैंने कुछ दिनों पहले लिया था और इस पर मैंने स्किन को लगाया हुआ है और इसका लुक पूरी तरह से चेंज हो गया है। और ये स्किन मुझे गैजेट शेड्स ने भेजी है गिफ्ट के तौर पर, और इनके स्किन की क्वालिटी काफ़ी अच्छी रहती है, इसीलिए मैंने 13 प्रो पे भी लगाया हुआ है और इससे फ़ोन सिक्योर रहता है और स्क्रैचेस नहीं आते हैं। और वॉच काफ़ी ज़बरदस्त है। तो अगर आप लोगों को लेना है तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से जाकर ले सकते हैं। और अर्बन स्टोर इंडिया एक ट्रस्टेड स्टोर है, तो वहाँ पर आप लोगों के साथ फ्रॉड नहीं होगा। बाकी बस इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद है आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी, और वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब करके जाएं। बाकी अगर आप लोगों के मन में कोई भी सवाल हो, सुझाव कमेंट कर कर जरूर बताएं। और आप लोग मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो भी कर सकते हैं, वहाँ पर मैं सभी का रिप्लाई देता हूँ। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें, बाय।